Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope guys आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आज की रीडिंग का टॉपिक है कि लोग आपको कैसे View करते हैं आजकल। ओके, आजकल लोग आपको कैसे View कर रहे हैं देख लेते हैं। टाइमलेस है तो जब मिलेगी तब रेजोनेट करेगी, साथ ही जेंडर बेस्ड रीडिंग नहीं है तो आप लड़के हैं लड़की हैं दोनों के साथ रेजोनेट करेगी। ओके, जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, सो प्लीज़ ओपन माइंड होके देखिएगा। जितना रेजोनेट करता है उतना ही रखिए, बाकी का छोड़ दीजिए। ओके, किंग एंड क्वीन दोनों आए हैं। बॉटम ऑफ डेक आया है किंग ऑफ वॉन्ड्स। तो यहाँ पे दो किंग और दो क्वीन आए हैं। बॉटम के नीचे आया है two of cups. So guys, लोग आजकल आपको कैसे View कर रहे हैं? लोग आजकल आपको इस तरीके से View कर रहे हैं कि आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो एक स्टार की तरह चमक रहा है, शाइन कर रहा है, साथ ही जिसने अपनी लाइफ में ना बहुत हार्डवर्क किया है, बहुत ही ज़्यादा मेहनत की है, तब जाके वो इस लेवल पे पहुंचा है। ओके, एक राजा का, एक रानी का ना पद आसान नहीं होता, मतलब इतनी जल्दी आप किंग एंड क्वीन नहीं बन जाते। क्वीन से ज़्यादा किंग का है कि भाई वो कितनी लड़ाई लड़ता है, वो कितना हार्डवर्क करता है, कितना ज़्यादा उसे अपने ऊपर सेल्फ कॉन्फिडेंस लाना होता है, है ना, कितना स्ट्रगल करना होता है, तब जाके वो बनता है, कितनी लड़ाइयाँ लड़नी होती हैं उसको, तब जाके वो बन पाता है। तो वही कुछ है कि आपकी लाइफ जो है वो इजी नहीं रही है। ओके, अपनी लाइफ में ना बहुत ज़्यादा हार्डवर्क देखे हैं, बहुत बार ऐसी हुआ होगा कि चीज़ें आपके फेवर में नहीं गई हैं, फिर भी आपने हार नहीं मानी है और आप इसी वजह से ना शाइन कर रहे हैं। ओके, और आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो अपनी लाइफ में ना जो भी चीज़ें अचीव कर रहा है उसका घमंड नहीं है उसे, ठीक है। आप भले ही वो है कि लोगों को लगता है कि आप ईगोस्टिक हो, आप स्ट्रेट फॉरवर्ड हो, ठीक है? और मे बी ऐसा हो सकता है आप इंट्रोवर्ट हो सकते हैं या एक्सट्रोवर्ट होंगे तो आप वो हैं कि बहुत क्लियर कट बात करते हैं तो लोगों को वो बात बुरी भी लग जाती है। आजकल वो आपका ऐसे व्यू कर रहे हैं कि आपने जो भी कुछ अचीव किया है वो आप डिज़र्व करते हो, लेकिन वो जिस तरीके से अचीव किया है या जिस तरीके से वो टेक्निक लगाई थी, चीज़ें की थी, वो चीज़ें आप रिवील नहीं करते हो सामने। हार्ड वर्किंग काफ़ी हो, ज़िम्मेदारियाँ लेना आपको अच्छा लगता है, ज़िम्मेदारियाँ उठाना, ज़िम्मेदारियों को अच्छे से निभाना आपको बहुत पसंद है। काफ़ी क्रिएटिव हो, ओके, अपनों के लिए लड़ना जानते हो, अपनों के लिए स्टैंड लेना जानते हो, पितरों का आपके ऊपर आशीर्वाद है, काफ़ी अच्छी कम्युनिकेशन स्किल है। और आजकल लोग आपको ऐसा व्यू कर रहे हैं कि जिसके साथ अभी आप रिलेशनशिप में हैं वो हूबहू आप ही की तरह है, लाइक आप दोनों ही सोलमेट हैं, क्योंकि किंग ऑफ वॉन्ड्स के नीचे ही टू ऑफ कप्स रखा है। तो अभी आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हो, जिसके साथ आप ही आप रिलेशनशिप में हो, या अभी आपकी रिसेंटली मैरिज हुई है या ऑलरेडी मैरिड हो, काफ़ी टाइम हो गया है, तो लोग आपको ऐसे ही व्यू करते हैं कि आप दोनों जो है ना मेड फॉर ईच अदर हैं, दोनों स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, दोनों क्लियर कट बात करते हैं, दोनों ही सेल्फ इंडिपेंडेंट पर्सन हैं और दोनों ही प्रैक्टिकल अप्रोच ज़्यादा रखते हैं, इमोशनली कोई फूल नहीं बना सकता दोनों को ही, ठीक है, मतलब दूसरों की बातों में जल्दी आ जाएं ऐसे व्यक्ति आप हैं नहीं। और जल्दी रिलेशनशिप क्रिएट करना या रिलेशनशिप दोस्त बनाने में आप अच्छे होंगे। थोड़ा आजकल आप हेल्थ इशू भी फेस कर रहे हैं या फाइनेंशियली स्ट्रगल भी किसी किसी को फेस करने पड़ रहे हैं, बट आप उससे डर नहीं रहे हैं। दूसरी चीज़ मुझे यहाँ ये भी लग रही है कि आजकल ना आपके बहुत जल्दी लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, बहुत जल्दी आपको गुस्सा आ रहा है, तो लोग इस तरीके से भी व्यू कर रहे हैं आपको कि भाई आजकल तो क्या ही हो गया इस व्यक्ति को कि बहुत जल्दी लड़ने पे उतर जाता है, बहुत जल्दी आर्ग्यूमेंट में पड़ जाता है, वो चीज़ें भी दिखती है। ड्रेसिंग स्टाइल आपका काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी के पर्सन लग रहे हो और ऐसा लग रहा है मुझे कि अब ना आप कुछ नया ट्राई करना, नई चीज़ें आगे एक्सप्लोर करने के लिए ना रेडी हो। तो अपनी लाइफस्टाइल में चेंज लाए हो, अपना मुझे ऐसा लग रहा है सिटी वगैरह चेंज किया हो, ठीक है, अब्रॉड सेटल होना, वो चीज़ें भी लग रही है मुझे कि एकदम से ही सडनली कुछ चेंज आया आपकी लाइफ में। तो लोग ऐसे ही व्यू कर रहे हैं कि सोचा नहीं था कि ये व्यक्ति ना इस पोस्ट पे पहुंच जाएगा, हाईली पोस्ट पे किसी पे पहुंचे हों, आपका प्रमोशन हुआ हो, ऐसा हो सकता है, नया बिजनेस स्टार्ट किया हो या किसी नई चीज़ की पढ़ाई कर रहे हो बिल्कुल हटकर। जैसे अभी तक आप ग्रेजुएशन किए फिर कुछ और कर रहे थे, बट सडनली फिर आपने कोई अपना करियर ही शिफ्ट कर दिया हो, ऐसा भी हो सकता है। ओके, आपका ड्रेसिंग स्टाइल काफ़ी अच्छा है। दूसरा आपका ऑरा काफ़ी पॉजिटिव है, जल्दी आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। बट आप ना जिस तरीके का दिखाते हैं, जैसे यहाँ पे मुझे लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल है, बहुत ही क्लियर कट रहते हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड रहते हैं और अपने आप को हार्ड व्यक्ति दिखाते हैं, बट शायद अंदर से ना आप बहुत सॉफ्ट व्यक्ति हैं।
जैसे कोकोनट होता है, तो उन्हें वो चीज़ भी लगती है। इसलिए आप ना अपनी इमेज ना इस तरीके की बना के रखते हैं कि लोग आपको छल ना सके, लोग आपको धोखा ना दे सके, या उन्हें वो स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी ही आप दिखाते हैं जिससे लोग आपसे डरें, चाहे लड़का हो या लड़की हो। बट जिस तरीके के आप अंदर से हैं ना, जैसे बहुत सॉफ्ट हैं, बहुत जल्दी दिल लगा लेते हैं, बहुत जल्दी अटैचमेंट हो जाती है, बहुत जल्दी इमोशनल हो जाते हैं, वो अपनी साइड को ना आप बहुत ज़्यादा हाइड करके रखते हो, बातचीत करते हो बहुत ही लिमिटेड करते हो ताकि अटैचमेंट ना हो जाए, ठीक है। क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है ना आप कनेक्शन बनाने में बहुत अच्छे होंगे, लेकिन क्योंकि पास्ट अच्छा नहीं रहा है, पास्ट में चीज़ें सही नहीं रही हैं, या जिन लोगों के साथ रिलेशनशिप अच्छे थे अब उनके साथ रिलेशनशिप अच्छे नहीं हैं, तो इस वजह से भी ना अब शायद आप अपनी बाउंड्रीज सेट कर रहे हो। अब शायद ना आप अपने आप को ना वो मैच्योरिटी लेवल पे लेके आ रहे हो जहाँ आप लोगों के साथ वो लिमिटेड ही चीज़ें रखें, वो लिमिटेड रिश्ते ही रखें, जैसे हाय हेलो तक। वो होता है ना कि बहुत से लोग होते हैं जो जल्दी कनेक्शन बनाना पसंद करते हैं कि लोगों के साथ कनेक्शन रहना चाहिए या लोगों को मतलब वो इंसानियत रहनी चाहिए। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं बहुत प्रैक्टिकल माइंडसेट के होते हैं या उन्हें दूसरे के इमोशंस की, सामने वाले के इमोशंस की ना वैल्यू नहीं होती है और वो जल्दी धोखा देने में होते हैं। ओके, उन्हें किसी को धोखा देना आ, कोई बड़ी चीज़ नहीं लगती है, वो उनके लिए नॉर्मल चीज़ है किसी को भी धोखा दे जाना। तो आपने वो सब चीज़ें फेस की हैं पास्ट में कि किसी ने आपको बहुत बुरी तरीके से धोखा दे दिया या आपकी पीठ पीछे खंजर भोंक रहे हैं, आप अच्छा चाह रहे हो लेकिन वो आपका बुरा चाह रहे हैं, आप उनके लिए अच्छा कर रहे हैं लेकिन वो आपके पीठ पीछे जहर उगल रहे हैं। तो कुछ चीज़ें आपने ऐसी देखी हैं, तो उसके बाद ना अब आपका माइंडसेट ये हो गया कि नहीं, करियर पे फोकस करना है, पैसों पे फोकस करना है और अपनी जो पर्सनैलिटी है उसको बहुत ज़्यादा ही निखारना है, उसको एक आ, मैं कहूँ स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी के तौर पे आना है। इसलिए आप लड़के हो या लड़की हो, दोनों ही उस चीज़ पे वर्क कर रहे हैं कि हाँ हमें इंडिपेंडेंट तो हम हैं, लेकिन हमें ना वो स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी के तौर पे बाहर आना है लोगों के सामने, ताकि सामने वाला हमारे साथ छल करने से पहले ना दस बार ही सोचे कि अगर हमने इसके साथ गलत किया तो हमारे साथ कितना गलत हो सकता है। मतलब वो रुतबा बढ़ाना चाह रहे हो आप, वो अपनी पोजीशन आप बढ़ाना चाह रहे हो, वो नाम करना चाह रहे हो सोसाइटी में, ठीक है, जिससे लोग डरे आपसे, ओके। और वो भी इसलिए ताकि आप खुद को प्रोटेक्ट कर सकें, या फिर आपने ना बहुत पास्ट में या पहले ना बहुत इमेच्योर बिहेव किया है, या ऐसा भी हो सकता है कि लोगों के सामने बहुत मैच्योरिटी दिखाते हो बट जो आपके अपने लोग हैं ना उनको ही पता है आपकी रियलिटी कि आप कितने इमेच्योर बिहेव करते हो, ओके। तो लोग आपको ऐसे ही व्यू करते हैं आजकल।
जो आपके ख़ास है उन्हें पता है कि आप ये जो दिखाते हो ना स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी बन के कि बहुत हार्ड हो, बहुत स्ट्रॉन्ग हो, किसी के सामने जल्दी पिघलता नहीं है या पिघलती नहीं है, बट रियलिटी में वही लोग जो आपके खास है ना वो आपको ऐसे ही व्यू करते हैं कि हमें पता है ये अंदर से कितना बच्चा है, कितना मासूम है या कितना सॉफ्ट हार्टेड पर्सन है। और देख लेते हैं मेरे व्यूअर्स को लोग कैसे व्यू कर रहे हैं आजकल। हर्मिट कार्ड आया है। मेडिटेशन वगैरह आजकल बहुत ज़्यादा कर रहे हो या अब आप अपने उन लेसन से ना सीख रहे हो कि कहाँ आपने गलती की थी, कहाँ आप गलत थे जिसकी वजह से आपको सब कुछ भुगतना पड़ा, ठीक है। एक सन की तरह शाइन कर रहे हो, ठीक है, अपनी सक्सेस को, अपनी हैप्पीनेस को इंजॉय कर रहे हो। बड़े बड़े गोल सेट करना, उनको अचीव करना, उन सब चीज़ों में हो अभी फ़िलहाल आप, ठीक है। और ग्राउंडिंग कर रहे हो अपनी, ठीक है। ये चीज़ आपके अंदर है कि जो भी कुछ आप अचीव कर रहे हो ना उसको आप सर पे चढ़ने नहीं दे रहे हो। हाँ, अपनी स्ट्रांग पर्सनैलिटी दिखा रहे हो या आपको पता है कि आप सन की तरह चमक रहे हो, एक स्टार की तरह चमक रहे हो, लेकिन उसका घमंड नहीं है आपको। आपको वो चीज़ पता है कि आज जो चीज़ मिली है ना कल वो छिन भी सकती है, तो वो ग्राउंडेड रहना सीख रहे हो। तो लोग इस चीज़ को व्यू कर रहे हैं और इस चीज़ की तारीफ़ भी होती है आपकी कि आप ना बहुत ग्राउंडेड हो, ठीक है। आप उस चीज़ को ना चढ़ने नहीं देते अपने सर पे कि भाई लोगों को ना उस चीज़ का घमंड दिखाया जाए या अपनी पद पोजीशन का ना घमंड दिखाया जाए, तो वो चीज़ नहीं कर रहे। लेकिन हाँ, ये भी चीज़ है कि आप उस चीज़ को ना चाहते हो कि लोग थोड़ा डरें आपसे। आप एक ऐसे व्यक्ति बन गए हैं जो अपनों के लिए स्टैंड लेना जानता है, अपनों पे आई बात तो बहुत कुछ कर सकता है, लेकिन खुद के लिए नहीं लड़ पाता है, खुद के लिए वो स्टैंड लेना नहीं आता है। तो वो भी चीज़ उन्हें लगती है, वो भी आजकल आपको ऐसे ही व्यू करते हैं कि जब बात फैमिली की आ जाए, जब बात इसके फ्रेंड्स की आ जाए, तो ये फिर किसी से कम नहीं है, फिर इसका यही होता है, किंग वाला इसका रूप दिखता है। लेकिन जब बात खुद की आती है तो शायद ये खुद के लिए उतने अच्छे से स्टैंड नहीं ले पाता है, खुद की बात उतने अच्छे से रख नहीं पाता है। फिर चाहे फैमिली हो, फ्रेंड्स हो, वो सब ये जानते हैं कि वैसे बहुत स्ट्रांग है, ठीक है, और काफ़ी टैलेंटेड समझते हैं आपको, मल्टी टैलेंटेड पर्सन है आप। आप एक साथ कुछ आ, दो तीन बिजनेस करते हो, या ऐसा हो सकता है कि जॉब में है, नाइन टू फाइव जॉब में है, लेकिन उसके साथ साथ आप कोई पार्ट टाइम बिजनेस करते हो, ऐसा भी हो सकता है। थोड़ा हेल्थ इशू आजकल आपको चल रहा है, लेकिन उससे आप घबरा नहीं रहे, अपनी काम, अपनी चीज़ों पे फोकस बहुत अच्छे से रखते हैं, ओके।
और आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जिसका माइंड बहुत चलता है, ठीक है, ओवर थिंकर हो सकते हैं। वो आपको ऐसे ही व्यू करते हैं कि ये ओवर थिंकर है, दिमाग काफ़ी तेज़ है, तो काफ़ी टैलेंटेड पर्सन है, नई नई चीज़ें, नई नए आइडियाज़ इसके पास हमेशा अवेलेबल रहते हैं, बहुत ही हार्ड वर्किंग है, डेडिकेट है अपने काम को लेकर। ओके, उन्हें ऐसा भी लगता है, वो ऐसे ही व्यू करते हैं आपको, फिज़िकली बहुत ज़्यादा आपको चार्मिंग समझते हैं, ठीक है। उन्हें ऐसा लगता है आपकी पर्सनैलिटी, आपका ऑरा काफ़ी अच्छा है, आपका जिस तरीके का बॉडी स्ट्रक्चर है वो भी बहुत अच्छा है, लोग बहुत जल्दी अट्रैक्ट होते हैं आपसे, आपका वीनस काफ़ी स्ट्रांग हो सकता है। ओके, साथ ही उन्हें ऐसा लगता है कि आपको देख के ऐसे ही व्यू करते हैं वो लोग कि आप जो है मॉडल टाइप के पर्सन हो, लाइक आपकी पर्सनैलिटी, आपका ऑरा काफ़ी अच्छा है, काफ़ी क्रिएटिव पर्सन मुझे ज़्यादा लग रहे हो। तो क्रिएटिविटी फील्ड से हो सकते हो, आर्टिस्ट हो सकते हो आप, ठीक है। या अगर आप नाइन टू फाइव जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, तब भी मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ आपके अंदर हैं, जैसे पेंटिंग करना, डांस करना, सिंगिंग और एक्टिंग करना, क्रिएटिविटी से रिलेटेड ज़्यादा पर्सन मुझे लग रहे हो। लेकिन उसको एज अ प्रोफेशन आपने अपनाया हो वो ज़्यादा कंफर्म मुझे लग नहीं रहा है। जस्ट पार्ट टाइम आप करते हो तो उसकी वो बहुत तारीफ़ करते हैं, वो देखते हैं कि भाई ये जो इंसान है ना काफ़ी टैलेंटेड है। सो या गाइस, मुझे यही दिख रहा है, यही इसी तरीके से व्यू कर रहे हैं कि आजकल चीज़ें छुपाई जा रही हैं या जिस तरीके से सक्सेस पाई है अपने आइडियाज़ को आप शेयर नहीं करते, बहुत ही मिस्टीरियस से पर्सन हो, ठीक है, बट अपनी पावर में रहते हो आप, या बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी के पर्सन हो। और जिस पर्सन के साथ अभी आप हो, मैरिड हो, अनमैरिड हो, क्रश है या गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, जो भी है, जिस भी पर्सन के साथ अभी आप हो, ठीक है, उस पर्सन के साथ उन्हें यही लगता है कि मेड फॉर ईच अदर है, दोनों का ईगो सेम है, दोनों का एटीट्यूड सेम है, दोनों स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, क्लियर कट है। तो वो चीज़ देख के उन्हें लगता है कि भाई ये मेड फॉर ईच अदर है, दोनों एक दूसरे के सोलमेट हैं। क्योंकि आप दोनों की जो सोच है, आप दोनों का जो काम करने का तरीका है, जिस तरीके से आप एक्शन लेते हो, सोलमेट वाली वाइब्स आती हैं, वो इसी तरीके से आपको व्यू करते हैं दोनों को देख के कि हाँ आप दोनों सेम ही हैं। तो कुछ वही चीज़ें हैं, ग्राउंडेड हो काफ़ी ज़्यादा, अपने सर पे जो भी सक्सेस है उसको चढ़ने नहीं देते, तो वो चीज़ उन्हें बहुत अच्छी लगती है। ओके, सो मुझे यही दिखता है। और अगर मैं आपकी बर्थ डेट की बात करूँ तो यहाँ पे मुझे दिख रही है तीन बारह इक्कीस, नौ अठारह सत्ताईस, पाँच चौदह तेईस, सात सोलह पच्चीस, और यहाँ पे मुझे दिख रही है आठ सत्रह छब्बीस, एक दस उन्नीस सौ अट्ठाईस, ये भी हो सकती है। अगर मैं बर्थ मंथ की बात करूँ, जनवरी, मार्च, मई और यहाँ पे अगस्त हो सकता है, जुलाई हो सकता है, सितंबर, यही मुझे बर्थ मंथ दिख रहे हैं। जो बर्थ मंथ और बर्थ डेट मैंने बताई है, अगर वो रेजोनेट नहीं करती, स्टिल रीडिंग रेजोनेट करेगी। जोडियक साइन की बात की जाए, यहाँ अर्थ साइन है, एयर साइन है, वाटर साइन है और फायर साइन भी है, तो जोडियक साइन यहाँ सारे ही मौजूद है। स्पेसिफिक जोडियक साइन नहीं बताऊंगी। या गाइस, आई होप रीडिंग अच्छी लगी हो, रेजोनेट की हो की हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, मुझे ज़रूर बताना रीडिंग कैसी लगी। मैं मिलूँगी नेक्स्ट रीडिंग के साथ, तब तक के लिए बाय।